हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel English babu पर। और आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक न्यूज़ आर्टिकल लेके टाइम्स ऑफ इंडिया से। और दोस्तों आज का ये जो आर्टिकल है इसके अंदर आपको कई सारे नए English के वर्ड मीनिंग सीखने को मिलेंगे। उसके अलावा यहाँ पर मैं आपको उन वर्ड्स की जो करेक्ट प्रोनाउंसिएशन है वो भी मैं आपको बताऊँगा और जो इसका Grammar स्ट्रक्चर है हम उसे भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं और सबसे पहले हम इस आर्टिकल का आर्टिकल की हेडलाइन देख लेते हैं। Anju's marriage run to Pak leaves kin out of work. क्या मतलब हुआ इसका? देखिए एपेस्ट्रोफी एस का मतलब होता है का के की। जब हम किसी व्यक्ति के साथ कुछ जोड़ना चाहते हैं तो एपेस्ट्रोफी का प्रयोग किया जाता है, जिसकी हिंदी हो गई का के की। और तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? अंजूज मैरिज रन, मतलब कि जो अंजू की जो शादी का जो रन है, मतलब जो शादी के लिए भागना है, टू पाकिस्तान, पाकिस्तान के लिए, लीव्स किन, लीव का मतलब है छोड़ना, leaves kin out of work. तो इसका क्या मतलब हुआ कि leaves kin out of work, जिसकी वजह से उनका काम छूट गया। तो दोस्तों ये इसकी हेडलाइन थी। और किन का मतलब होता है रिश्तेदार। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि जो अंजू का ये जो मैरिज रन है, विवाह के लिए भागना पाकिस्तान, उसकी वजह से क्या हुआ, leaves kin out of work, जो किन है मतलब रिश्तेदार हैं वो उन, उनका वो आउट ऑफ वर्क हो गया, मतलब उनका काम छूट गया। तो दोस्तों ये इसकी हेडलाइन थी। अब मैं इस आर्टिकल को पढ़ना शुरू करता हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है आप इसे पूरे ध्यान से सुनें, क्योंकि यहाँ पर मैं आपको हर वर्ड की मीनिंग बताऊंगा। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। Anju's decision to run off to Pakistan and apparently marry her Facebook lover there has had severe repercussions on her family back home. क्या मतलब हुआ इसका? अंजूस डिसीजन, देखिए एपेस्ट्रोफी एस का मतलब का के की और डिसीजन का मतलब होता है निर्णय। Anju's decision to run off to Pakistan, क्या मतलब हुआ कि जो अंजू का जो निर्णय है या जो डिसीजन का मतलब निर्णय या फैसला, जो अंजू का जो फैसला है, निर्णय है, to run off to Pakistan, Pakistan भाग जाने का, एंड अपेरेंटली, अपेरेंटली का मतलब होता है प्रत्यक्ष रूप से या स्पष्ट रूप से या फिर ज़ाहिरी तौर पर, एंड अपेरेंटली और प्रत्यक्ष रूप से, मैरी हर फेसबुक लवर, अपने फेसबुक प्रेमी से शादी करने का, देयर वहाँ पर, has had severe repercussions on her family, उसका मतलब इस घटना का सीवियर रिपरकशंस का मतलब होता है गंभीर नतीजे या गंभीर परिणाम। इसका गंभीर परिणाम हुआ है on her family back home, उसके परिवार पर। चलिए आगे देखिए, हर हस्बैंड, Has been benched. देखिए दोस्तों, जब हम हैज़ बीन और have been के बाद थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है, जो बेंच है ये एक वर्ब की तरह प्रयोग किया गया है, इसका मतलब होता है बैठा देना किसी को। तो हैज़ बीन have been के बाद जब थर्ड फॉर्म आएगी तो वो पैसिव वॉइस का सेंटेंस हो जाएगा। तो ये प्रेजेंट परफेक्ट का पैसिव वॉइस का सेंटेंस है। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? Her husband has been benched by his employers. Employers का मतलब होता है मालिक, मतलब जो हर हस्बैंड उनका, उनके पति को क्या है, हैज़ बीन बेंच्ड का बैठा दिया गया है, has been benched by his employers, मतलब कि उनके मालिकों के द्वारा। एम्प्लॉयर्स का मतलब होता है नियोक्ता या जो व्यक्ति काम पर रखता है, जिसे हम आ, मालिक कह सकते हैं। तो उनके जो उनके पति को उनके मालिकों के द्वारा क्या किया गया है, बेंच कर दिया गया, मतलब बैठा दिया गया है। Her brother has been sacked. देखिए सैक का मतलब होता है काम से निकाल देना, और यहाँ भी हैज़ बीन के बाद थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया गया है, तो ये भी सेंटेंस प्रेजेंट परफेक्ट का पैसिव वॉइस का सेंटेंस है। तो क्या मतलब हुआ? Her brother has been sacked, उनके उसके भाई को निकाल दिया गया है। हैज़ बीन सैक्ड मतलब काम से निकाल दिया, हटा दिया गया है, निकाल दिया गया है। एंड हर फादर, और उसके पिता, हु इज़ अ टेलर. अब ये देखिए जो हु है ये एक रिलेटिव प्रोनाउन की तरह प्रयोग किया गया है। जब हम किसी से कुछ रिलेट करना चाहते हैं तो हु का प्रयोग किया जाता है, जिसकी हिंदी होती है जो। तो क्या मतलब हुआ? एंड हर फादर, और उसके पिता, हु इज़ अ टेलर, जो एक दर्जी हैं, is no longer getting work, अब उन्हें और काम नहीं मिल रहा है। गेटिंग वर्क मतलब और अब काम नहीं मिल रहा है। एज, जैसे कि people are distancing themselves from him. देखिए जो वर्ड है डिस्टेंसिंग, डिस्टेंस एक नाउन है जिसका मतलब होता है दूरी, और इस डिस्टेंस एक वर्ब भी होता है जिसका मतलब होता है दूरी बनाना। तो यहाँ पर इसको वर्ब की तरह प्रयोग किया गया है। तो क्या मतलब है इस लाइन का? एज जैसे कि people are distant distancing themselves from him, जो लोग हैं वो खुद को दूर कर रहे हैं, फ्रॉम हिम मतलब उनसे। चलिए आगे देखिए, अंजूज फादर, अब ये एपेस्ट्रोफी ऐसे मतलब काके की, तो क्या मतलब हुआ? अंजूज फादर, अंजू के पिता, गया प्रसाद थॉमस, क्या नाम है? Gaya Prasad Thomas is being shunned. Shunned का मतलब होता है आ, काम से हटा देना या किसी को किनारे कर देना। तो क्या मतलब हुआ? Is being shunned, उन्हें किनारे किया जा रहा है। और दोस्तों जब is being के बाद जब थर्ड फॉर्म आएगी तो ये भी पैसिव वॉइस का सेंटेंस होगा। तो ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का पैसिव वॉइस का सेंटेंस है। आप इन चीज़ों को याद रखें। और जो इसके अंदर हेल्पिंग वर्ब वर्ब होती हैं वो इज़ एम आर का प्रयोग किया जाता है, और यदि सब्जेक्ट सिंगुलर हो तो इज़ आता है। तो ये जो सब यहाँ जो सब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट है ये वाला गया प्रसाद थॉमस, ये सब्जेक्ट की तरह प्रयोग किया गया है। और उसके बाद सिंग यदि सब्जेक्ट सिंगुलर होता है तो इज़ आएगा, और इसके बाद बीइंग और थर्ड फॉर्म। तो ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस का पैसिव वॉइस का सेंटेंस हो गया। तो क्या मतलब हुआ? अंजू फादर, जो अंजू के पिता हैं Gaya Prasad Thomas, Is being shunned, उन्हें किनारे किया जा रहा है बाय लोकल्स, स्थानीयों के द्वारा इन बौना विलेज, बौना गांव में, ये कोई गांव का नाम है बौना विलेज, नियर ग्वालियर, ग्वालियर के पास। आफ्टर his daughters escaped, मतलब जब उनकी बेटी के भाग जाने के बाद, डॉटर्स एस्केप्ड, एस मतलब उनकी बेटी के पलायन या फिर भाग जाने के बाद। एस्केप का मतलब होता है किसी जगह से भाग जाना, पलायन कर जाना। चलिए आगे देखिए, देयर वॉज इनिशियल सिंपैथी। दोस्तों ये जो वर्ड है इनिशियल, ये एक एडजेक्टिव है, आप इसे नोट कर सकते हैं, जिसका मतलब होता है शुरुआती, और सिंपैथी नाउन है जिसका मतलब होता है सहानुभूति। तो क्या मतलब हुआ, there was initial sympathy for him. तो क्या मतलब हुआ इस लाइन का कि there was initial sympathy for him, उनके लिए शुरुआती सहानुभूति थी इन द विलेज, गांव में। एंड अब और इट्स नॉट नॉन, लेकिन अब इस चीज़ का पता नहीं है वाई, क्यों, इट चेंज्ड मतलब ये क्यों बदल गई, टू एनिमोसिटी, मतलब ये, और एनिमोसिटी एक नाउन है जिसका मतलब होता है बैरता, शत्रुता या दुश्मनी। तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ कि आ, उनके लिए गांव में पहले क्या था, आ, आ, उनके लिए शुरुआती एक सहानुभूति थी गांव में, लेकिन अब क्या है, it it is not known, ये इस बारे में नहीं पता है कि ये क्यों बदल गई है, किसमें, इन एक बैरता में, मतलब कि शत्रुता में क्यों बदल गई है। People have stopped giving him work, और दोस्तों ये प्रेजेंट, ये भी प्रेजेंट परफेक्ट का सेंटेंस है। तो क्या मतलब हुआ यहाँ पर, people have stopped giving him work, लोगों ने उन्हें काम देना बंद कर दिया है। एंड हिज टेलरिंग बिजनेस, और जो उनका टेलरिंग बिजनेस है, मतलब ये जो उनका जो टेलरिंग का या कह सकते हैं जो दर्जी का व्यापार है, टेलरिंग का बिजनेस है, व्यापार है, has come to a halt. Has come to halt का मतलब हुआ वो वो एक पड़ाव पर आ गया है, मतलब हाल्ट का मतलब होता है किसी चीज़ का रुक जाना, थम जाना, वो क्या है, वो रुक रुक गया है। Said sources close to the family, जो जो सूत्रों ने बताया, क्लोज टू द फैमिली जो परिवार के निकट हैं, क्लोज टू द फैमिली मतलब जो परिवार के जो निकट सूत्र हैं उन्होंने बताया। चलिए आगे देखिए, Anju quietly left home on July twenty. क्या मतलब हुआ, क्वाइटली एडवर्ब है जिसका मतलब होता है खामोशी से, और ये जो लेफ्ट है uh, दोस्तों ये लीव की सेकंड फॉर्म है uh, जिसका मतलब होता है छोड़ना। तो जब हम किसी भी वाक्य में सेकंड फॉर्म का प्रयोग करते हैं तो इसका मतलब ये है कि वो पास्ट इंडेफिनिट का वाक्य है, क्योंकि पास्ट इंडेफिनिट के अंदर पॉजिटिव वाक्य में या कह सकते हैं अफर्मेटिव वाक्य में वर्ब की सेकंड फॉर्म का ही प्रयोग किया जाता है। तो क्या मतलब हुआ, Anju quietly left home, Anju ने खामोशी से या चुपचाप घर छोड़ा, ऑन जुलाई ट्वेंटी, बीस जुलाई को, टेलिंग हर हस्बैंड अप एंड टू चिल्ड्रन, मतलब अपने हस्बैंड और दो बच्चों को बताते हुए जिनकी आयु है एज फिफ्टीन एंड सिक्स, पंद्रह और छः, दैट की she would visit, visit का मतलब होता है जाना कहीं, she would visit Jaipur, वो जयपुर जाएगी, एंड और वुड बी बैक सून, और वो जल्दी वापस आएगी। बट लेकिन वेंट ऑफ टू पाकिस्तान, वो पाकिस्तान चली गई ऑन ए वैलिड वीज़ा, एक वैलिड वीज़ा पे।
एक वैलिड वीज़ा पर वो पाकिस्तान चली गई but went off to Pakistan on a valid visa और वो पाकिस्तान चली गई एक वैलिड वीज़ा पर। आगे देखिए, पाकिस्तान मीडिया, जो पाकिस्तान की जो मीडिया है, रिपोर्ट्स, जो पाकिस्तान की जो मीडिया रिपोर्ट्स हैं से वो कहती हैं she has changed her name. अब देखिए यहाँ पर हैज़ के बाद थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया गया, ये भी प्रेजेंट परफेक्ट का वाक्य है। तो क्या मतलब हुआ कि पाकिस्तान मीडिया रिपोर्ट्स, मतलब पाकिस्तान की जो मीडिया रिपोर्ट, रिपो, वो मीडिया है वो रिपोर्ट करती है, रिपोर्ट जो है वो कहती है, से मतलब कहती है she has changed her name, उसने अपना नाम बदल लिया है टू फातिमा, फातिमा में, एंड मैरिड, और शादी कर ली, and married her F B friend, मतलब फेसबुक फ्रेंड से, मित्र से, नसरुल्लाह। चलिए आगे देखिए, बैक होम मतलब कि घर पर, इन ग्वालियर, ग्वालियर में, एंगर सिमर्स। देखिए एंगर का मतलब होता है गुस्सा या फिर क्रोध, और सिमर का मतलब होता है धीरे धीरे किसी चीज़ का उबलना। एंगर सिमर्स मतलब जो गुस्सा है वो उबल रहा, उबलता है। इन बोना, बोना में, एज पीपल फील, जैसे कि जो लोग हैं वो फील करते हैं, मतलब महसूस करते हैं, देयर कम्युनिटीज़ रेपुटेशन। अब देखिए यहाँ पर कम्युनिटी के बाद एपेस्ट्रोफी एस का प्रयोग किया गया है, तो इसका मतलब वो क्या हुआ, इसका मतलब है का, का के की, तो क्या मतलब हुआ, एंगर सिमर्स मतलब कि जो गुस्सा है वो उबल रहा है, उबलता है। इन बोना, बोना में एज पीपल फील, जैसा कि लोग महसूस करते हैं, देयर कम्युनिटीज़ रेपुटेशन। रेपुटेशन एक नाउन है जिसका मतलब होता है प्रतिष्ठा। तो जो वो क्या फील करते हैं, देयर कम्युनिटीज़ रेपुटेशन मतलब जो उनकी जो कम्युनिटी की, उनके समुदाय की जो प्रतिष्ठा है, हैज़ बीन टार्निश्ड। टार्निश का मतलब होता है किसी चीज़ को कलंकित करना, उस पर धब्बा लगाना। तो क्या मतलब हुआ कि वो क्या महसूस करते हैं कि जो क्या उनके कम्युनिटी की, उनके समुदाय की जो प्रतिष्ठा है, रेपुटेशन है, हैज़ बीन टार्निश्ड, उसे टार्निश किया गया है, मतलब उस पर धब्बा लगाया गया है, due to Anju's action, Anju की, इस अंजू के काम की वजह से। ड्यू टू का मतलब वजह से। चलिए आगे देखिए, the village has become the focus of national attention. ये जो विलेज है वो बन गया है, क्या बन गया है, हैज़ बिकम द फोकस, एक केंद्र बन गया है ऑफ नेशनल अटेंशन, मतलब एक राष्ट्रीय अटेंशन का, जो राष्ट्रीय ध्यान का क्या है वो एक फोकस बन गया, केंद्र बन गया है। And even if Anju were to return, और यदि अंजू वापस लौटती है to India, Bharat, she would likely face, और वो इस चीज़ की संभावना है, she would likely face a bitter reception. Bitter reception का मतलब होता है कड़वा स्वागत, कि वो फेस करेगी, सामना करेगी ये कड़वे स्वागत का इन हर होम टाउन, अपने होम टाउन में, से लोकल्स, स्थानीय कहते हैं। चलिए आगे देखिए, Adding to the family's woes. देखिए वो का मतलब होता है आ, संकट, परेशानी, कोई तकलीफ। तो क्या मतलब एडिंग, जोड़ते हुए, टू द फैमिलीज वोज, परिवार की आ, संकटों पर। अंजूज हस्बैंड अरविंद, जो अंजू के जो पति हैं husband Arvind Meena, and her brother, और उनके एंड हर ब्रदर, और उनके भाई डेविड थॉमस, जो जहाँ नाम है डेविड थॉमस, ऑल्सो लॉस्ट देयर जॉब्स मतलब उनकी भी नौकरियाँ चली गईं। With private firms private firms के जो साथ थी इन भिवाड़ी राजस्थान भिवाड़ी राजस्थान में आफ्टर हर पाकिस्तान ट्रिप उनकी जो पाकिस्तान की यात्रा है उसके बाद। आगे देखिए डेविड्स एम्प्लॉयर्स अब ये एपेस्ट्रोफी एस मतलब कहा कि डेविड्स एम्प्लॉयर्स मतलब जो डेविड के एम्प्लॉयर्स हैं, मालिक हैं सैक्ड हिम सैक्ड हिम उन्हें निकाल दिया। And Arvind has been told देखिए हैज़ बीन टोल्ड मतलब ये पैसिव वॉइस प्रेजेंट परफेक्ट का प्रेजेंट परफेक्ट का पैसिव वॉइस का सेंटेंस है तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? Arvind has been told to stay home Arvind को घर रुकने को कहा गया है अनटिल मतलब कि जब तक फर्दर ऑर्डर्स जब आगे के जो ऑर्डर्स हैं आदेशों तक एंड नॉट टू मेंशन और एंड नॉट टू मेंशन और वो मेंशन ना करें, उल्लेख ना करें द कंपनीज़ नेम कंपनी के नाम को एनीवेयर किसी भी जगह। तो उन्हें क्या बताया, उन्हें क्या कहा गया है uh, कि घर बैठने को कहा गया है और आगे के ऑर्डर ना मिलने तक, और ये कहा गया है कि वो कंपनी का नाम का उल्लेख ना करें कहीं भी। से सोर्सेज सूत्र कहते हैं। इट इज़ नॉट नॉन मतलब ये पता नहीं है इफ़ यदि अरविंद इज़ बीइंग पेड अब देखिए यहाँ पर भी ये इज़ बीइंग थर्ड फॉर्म का यूज़ है तो ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस का पैसिव वॉइस का सेंटेंस है। तो इस लाइन पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? इट इज़ नॉट नॉन मतलब ये इसके बारे में पता नहीं है, जानकारी नहीं है इफ़ की Arvind is being paid for sitting tight की अरविंद को जो है पे किया जा रहा है मतलब अरविंद को uh, मतलब कि पे किया जा किया जा रहा है। पे का मतलब होता है यहाँ पर सैलरी वगैरह देना कि अरविंद को सैलरी दी जा रही है, पैसे दिए जा रहे हैं फॉर सिटिंग टाइट मतलब बैठने के लिए। चलिए आगे देखिए। एमपी होम मिनिस्टर जो एमपी के होम मिनिस्टर हैं गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा हैज़ ऑर्डर्ड उन्होंने आदेश दिया है पुलिस पुलिस को टू इन्वेस्टिगेट जाँच करने का द सर्कमस्टेंसेस परिस्थितियों को ऑफ अंजूस पाकि, अंजूस पाकिस्तान रन अंजू के जो पाकिस्तान भाग भागने की जो परिस्थितियाँ हैं उसकी जाँच करने का आदेश दिया है एंड और इफ़ की यदि there was any external influence और कि यदि कोई बाहरी प्रभाव था। तो दोस्तों ये एक छोटा सा आर्टिकल था और मैंने कोशिश की है आपको हर वर्ड की मीनिंग बताने की। यदि आपको मेरा प्रयास अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। सुनने के लिए thank you so much. Have a nice day and bye.